हेलो नमस्कार साथियों, आज हम चर्चा करने वाले हैं बजट के बारे में। बेसिकली आपने बजट के बारे में सुना होगा, केंद्र सरकार के द्वारा अब की बार का जो बजट प्रस्तुत किया गया, खास करके जब हम बात करें 2023-24 के लिए, तो उसमें उत्तर प्रदेश के हिस्से में क्या-क्या चीज़ें आई और कितना पैसा मिला, इन्हीं मसले पर आज हम चर्चा करेंगे। इन्हीं तथ्यों को जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर उत्तर प्रदेश जो आज देश का सबसे बड़ा राज्य माना जाता है आबादी के दृष्टिकोण से, तो उसमें केंद्र सरकार के द्वारा किस तरीके से और कितने अमाउंट को यहाँ पे दिया गया। तो बेसिकली टाइटल में ही आप देख सकते हैं कि बजट में उत्तर प्रदेश को क्या मिला। आज संदर्भ की जब बात की जाए तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण ध्यान रखिएगा, यूपी को जो पहलू प्राप्त हुआ है वह 2023-24 के बजट में प्राप्त कितना है, तो ये धनराशि है आपके यहां पर आप देख सकते हैं एक लाख तिरासी हजार दो सौ सैंतीस करोड़ उनसठ लाख रुपए। सीधा सा ध्यान रखिएगा, एक लाख तिरासी हजार दो सौ सैंतीस करोड़ उनसठ लाख रुपए क्या है यहाँ पे आपके प्रस्तावित हैं। अब इन रुपए की जब बात की जाए तो पिछला जो हमारा बजट था उस बजट की जब बात की जाए तो उस बजट में करीब करीब एक लाख छियासी हजार रुपए हमें प्राप्त हुए थे। मतलब कह सकते हो कि इससे भी ज्यादा का अमाउंट हमें प्राप्त हुआ है अब की बार एक लाख तिरासी हजार के करीब में। अब अगर देखा जाए तो ये पैसा प्राप्त कैसे होता है, क्योंकि आप भी जानते हैं हमारे यहाँ पे जब हम केंद्र और राज्य के संबंध की बात करते हैं तो उसके ऊपर कई सारे आयोग वगैरह बनाए गए हैं और उनमें से एक आयोग है जिसका नाम है वित्त आयोग। तो जो पंद्रहवां वित्त आयोग था उसने राज्यों को संपत्ति ट्रांसफर करने की दशा में जो परसेंटेज बता रखा है वो बता रखा है इकतालीस परसेंट। तो इसी इकतालीस परसेंट की वैल्यू जो आज उत्तर प्रदेश की निकल के आई है वह इस तरीके से निकल के आई है। और एक छोटा सा अमाउंट अगर जो हम चर्चा करें तो केंद्र सरकार से प्राप्त होने वाली जीएसटी हिस्सेदारी की जब बात की जाए तो वह भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे उनसठ हजार दो सौ पचास दशमलव चार एक करोड़ रुपए के रूप में प्राप्त हुआ है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि आज उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा अमाउंट प्राप्त हुआ है। जैसे एक मद की अगर बात की जाए तो जीएसटी लगभग लगभग उनसठ हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए। अब देखा जाए जीएसटी के अलावा ध्यान रखिएगा उत्तर प्रदेश को ही बिजली को स्थापित करने के लिए लगभग लगभग बीस हजार करोड़ रुपए भी मिलेंगे कि बिजली की जो अवस्थापना है इसको कैसे सुदृढ़ किया जाए। और इस संदर्भ में एक हमारे यहाँ पे आपने बुंदेलखंड का नाम अक्सर सुना होगा, तो बुंदेलखंड में एक ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर बनाया जा रहा है और इस ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर को स्थापित करने के लिए पैसे की जो आपकी सहायता केंद्र सरकार के माध्यम से होगी वह लगभग लगभग बीस हजार करोड़ रुपए का देख मिलेगा। इसके अलावा आप भी जानते हैं कई सारी केंद्र सरकार के द्वारा योजनाएं चालू की जाती हैं।
अगर योजनाओं की बात की जाए तो उन योजनाओं की भरपाई के संदर्भ में आज आपके उत्तर प्रदेश को जो धनराशि प्राप्त होगी वह करीब करीब एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए प्राप्त होंगे। जैसे अगर जो हम एक योजना की बात करें कि हमारे यहाँ पे पीएम आवास योजना चलती है या केंद्र आवास, केंद्र के माध्यम से आवास योजना है, तो ध्यान रखिएगा इसमें सबसे ज्यादा जो योगदान, मतलब कह सकते हो कि जो हिस्सेदारी देख मिलेगी वह किसी को अगर जो मिलेगा तो आपके उत्तर प्रदेश को इसका लाभ मिलेगा। मतलब केंद्र सरकार के द्वारा जितनी भी योजनाएं चालू की गई हैं उनमें सबसे ज्यादा हिस्सेदारी आपके उत्तर प्रदेश को प्राप्त होगा, क्योंकि ये बड़ा राज्य है और उसमें आप देख सकते हैं कि करीब करीब एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए प्राप्त हो जाएंगे। अब अगर देखा जाए तो यहाँ पे कुछ नई चीजों को भी घोषित किया गया है। जैसे हमारे यूपी में एक पढ़ाई का मॉडल चलता है जिसको हम नर्सिंग पढ़ाई मॉडल के रूप में जानते हैं। केंद्र सरकार ने इसको सराहा है और ये बात रखी है कि आगे आने वाले दिनों में और भी लोकेशन पे इसको लागू किया जाएगा। मसला क्या है ध्यान रखिएगा, एक्चुअली आप भी जानते हैं कि हमारे प्रदेश में जितने भी मेडिकल कॉलेज वगैरह हैं, अगर एक मेडिकल कॉलेज की बात की जाए तो मसलन आप समझ सकते हो कि एक कॉलेज को स्थापित करने में करीब करीब 2500 से 300 करोड़ रुपए क्या होते हैं, खर्च हो जाते हैं। ये तो बात होती है केवल कॉलेज की। एक मेडिकल जो आपका इंस्टीट्यूशन होता है, चिकित्सालय होता है, उसकी स्थापना करने के लिए लगभग लगभग ढाई सौ तीन सौ करोड़ रुपए लग जाते हैं। अब हमारी यूपी ने वर्तमान में क्या किया है कि जितने भी कॉलेज है वहां पे अतिरिक्त 50 करोड़ रुपए खर्च किया और अतिरिक्त 50 करोड़ रुपए खर्च करने की दशा में इसने क्या किया, यहाँ पे एक हॉस्टल बनवा दिया बच्चों के रहने के लिए और साथ ही साथ थोड़ी बहुत जो अध्ययन सामग्री से संबंधित चीजें होती हैं उनको यहाँ पे स्थापित कर दिया, जैसे थोड़े बहुत CLASSROOM वगैरह की बात की जाए तो एक छोटा सा खर्च करते हुए हमने कोई अलग से नर्सिंग कॉलेज नहीं स्थापित किया, बल्कि उसी अस्पताल में ही हमने नर्सिंग की पढ़ाई चालू करा दी। तो एक कम पैसे को खर्च करते हुए हमने विशेष मॉडल को यहाँ पे प्रयोजित किया और इसी कारण से इस नर्सिंग पढ़ाई मॉडल को केंद्र सरकार ने सराहा है। आज वर्तमान यूपी की बात की जाए तो हमारे यहाँ पे वर्तमान 22 मेडिकल कॉलेज में यह नर्सिंग की पढ़ाई चालू की गई है। अब ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसको केंद्र सरकार के द्वारा सराहा गया है और आगे और लोकेशन में इसको लागू किया जाएगा, तो वर्तमान आपके 22 तो चल रहे हैं, लेकिन आने वाले दिनों में 28 और कॉलेजों में इसको क्या किया जाएगा, लागू कर दिया जाएगा। तो हमारे यहाँ पे ये जो नर्सिंग पढ़ाई ऑलरेडी चल रही है, इस आधार पे इसको केंद्रीय बजट में सराहा गया और साथ ही साथ ये बताया गया कि इस संदर्भ में हम क्या करेंगे, और भी लोकेशन में इसको लागू करेंगे। तो उत्तर प्रदेश की एक योजना जिसको केंद्र सरकार के बजट में एक तरीके से कह सकते हो कि रेखांकित किया गया और उसके ऊपर आगे भी विचार करने की बात की गई। इसके अलावा देखा जाए तो हमारे यहाँ पे एक योजना चलती है आकांक्षी विकास खंड मॉडल।
इसका क्या मसला है? जनरली आपने सुना होगा नीति आयोग, ये तो आप भी जानते हैं। नीति आयोग की जब बात की जाए तो नीति आयोग ने क्या किया था, हमारे यहाँ पे 2017-18 में देश के 115 ऐसे जिले थे जो बिल्कुल पिछड़े जिले थे और उन्हें आकांक्षी जिले घोषित कर दिया। अब इसके अनुसार यहाँ पे करना क्या था, तो यहाँ की जब बात की जाए तो यहाँ पे शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल, बिजली, परिवहन, रोजगार और कौशल विकास, इन सारी सुविधाओं को मुहैया कराना था। और संयोग से हमारी यूपी की जब बात की जाए तो यूपी में सबसे ज्यादा आठ जिले इसमें चूज किए गए थे, जैसे बलरामपुर, श्रावस्ती, सोनभद्र, चित्रकूट, फतेहपुर, बहराइच, सिद्धार्थनगर और फिर आपका चंदौली। और इन जिलों का नीति आयोग ने जो एक मानक विकसित किया, उस मानक के अनुसार विभिन्न प्रकार की विकास परियोजनाएं और कार्यक्रम वगैरह लागू किए गए। और जिस कारण से आज हम देखते हैं कि ये जो जिले कभी पिछड़े थे उनमें डेवलपमेंट का एक नया आधार देखने मिला। तो उसी आधार पे हमारे उत्तर प्रदेश सरकार ने क्या किया, उत्तर प्रदेश के 100 ऐसे विकास खंडों का चयन किया जो बिल्कुल पिछड़े स्तर पे थे और उनको आकांक्षी घोषित कर दिया। तो इससे हमारे विकास खंड काफी डेवलप हो गए हैं। अब इसी योजना को केंद्र सरकार ने फिर से एक बार सराहा है और ये कहा कि इस आकांक्षी विकास खंड मॉडल को अब हम क्या करेंगे, पूरे देश में लागू करेंगे, क्योंकि इससे क्या होगा, इससे हमारे और जो पिछड़े हुए खास करके विकास खंड है वहां पर हम इन सुविधाओं को मुहैया करा सकते हैं। तो इस योजना को भी बजट में सराहा गया है जो कि आपके उत्तर प्रदेश में ऑलरेडी लागू है। यहीं पर बात करें तो एक योजना आपने सुना होगा, एक जिला एक उत्पाद योजना। बेसिक अगर देखा जाए तो एक जिला एक उत्पाद योजना की जब बात की जाए तो ये अब देश भर में लागू होगा। वैसे तो आप भी जानते हैं, इसकी जब बात की जाए तो ये उत्तर प्रदेश में जो लागू किया गया था वह कब लागू किया गया था, तो ये 2018 में लागू किया गया था जापान से प्रायोजित करते हुए। और जहां पे एक उत्पाद की जब बात की जाए तो एक जिला और उस जिले का कोई भी एक परंपरागत उत्पाद चूज किया गया जिसको सरकार के माध्यम से क्या होगी, सरकार यहां पर उसकी ब्रांडिंग करेगी और ब्रांडिंग करने के साथ क्या होगा, उसको अलग-अलग लोकेशन में बेचा जाएगा ताकि उस जिले की पहचान भी होगी और सीधी सी बात वहां पे रोजगार वगैरह भी मुहैया हो जाएंगे। तो उत्तर प्रदेश ने 2018 में इसको चालू किया था। अब केंद्र सरकार ने यह बात रखी है कि इस एक जिला एक उत्पाद योजना जैसे उत्तर प्रदेश में सफल हुआ, हम इसको पूरे देश में लागू करेंगे। हालांकि इसके बारे में पिछले बजट में भी चर्चा कर दिया गया था, लेकिन अब देखा जाए तो यहां पर सरकार ने एक विशेष बात रखी है कि एक जिला एक योजना तो लागू किया जाएगा, लेकिन कैसे इसका विस्तार किया जाए, इस कारण से जितने भी हमारे राज्य हैं उन राज्यों की राजधानी और राजधानियों के अलावा जितने भी विशेष पर्यटक स्थल हैं वहां पर हम क्या करेंगे, ओडीओपी मॉल बनाएंगे। जनरली आपने मॉल के बारे में देखा होगा जहां पे एक ही छत के नीचे बहुत सारी चीजें प्राप्त होती हैं, तो उसी आधार पे अब हमारे ओडीओपी मॉल बनाए जाएंगे जो कि हमारे राजधानियों में और पर्यटन क्षेत्रों में देखने मिलेंगे। तो इस एक आधार पे लखनऊ में आप कह सकते हो कि ओडीओपी के ऊपर आधारित करते हुए एक यूनिटी मॉल की भी स्थापना करी जाएगी। तो अब यह योजना पूरे देश में लागू होगी, जिसका आधार आपको इस तरीके से देख मिलेगा। बेसिक अगर देखा जाए तो यही पे ध्यान रखिएगा, हमारी यूपी में ही एक योजना चलती है जिसका नाम है विश्वकर्मा सम्मान योजना। अगर विश्वकर्मा सम्मान योजना की जब बात की जाए तो ये भी हमारे उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा 2018 में ही घोषित कर दिया गया, जिसका नाम ही है विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना। कब से चालू है? तो ये दिसंबर 2018 से आपका चालू है, जिसके अंतर्गत होता क्या है कि हमारे यूपी के जो छोटे कारीगर होते हैं या हस्तशिल्प होते हैं उनको प्रशिक्षण और साथ ही साथ उपकरण वगैरह निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है। इस योजना को भी केंद्र सरकार के द्वारा सराहा गया और ये बात रखी गई कि हमारे प्रदेश के जो छोटे कारीगर हैं या हस्तशिल्पी हैं उनको उद्यम में कैसे और आगे बढ़ाया जाए, उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण आर्थिक सहायता और आर्थिक सहायता के अलावा उनका कौशल विकास, स्किल डेवलपमेंट करना, ताकि उनके आगे के उत्पाद में क्या हो और भी समरसता देखने मिले। इस कारण से इस योजना को भी शुरू किए जाने की बात चली है। तो इस एक आधार पर ध्यान रखिएगा, उत्तर प्रदेश में ऑलरेडी इस योजना का आधार है, तो उत्तर प्रदेश की योजना का ही आधार लेते हुए यहां पर केंद्र सरकार के द्वारा इस योजना को भी पूरे देश में लागू करने की बात चली है। तो ऐसे कुछ प्रमुख मसले, कुछ प्रमुख योजनाओं का आधार और कुछ प्रमुख धनराशि जो कि आपके बजट में उत्तर प्रदेश के हिस्से में आई है। हालांकि और भी बहुत सारी चीजों की जब बात की जाए, जैसे आप कह सकते हैं कि हमारे रेलवे का सेक्टर हो, चाहे रोड का सेक्टर हो, या हवाई पट्टियों का विकास हो, या मेट्रो सेवा की विकास की बात हो, या हर घर नल योजना की बात हो, ऐसे बहुत सारी योजनाओं में भी उत्तर प्रदेश का हिस्सेदारी बड़े स्तर पे है। और जैसा कि हमने शुरू में ही चर्चा किया कि केंद्र सरकार के द्वारा जितनी भी केंद्र प्रायोजित योजनाएं हैं, चाहे वह उज्ज्वला योजना हो, चाहे उजाला योजना हो, चाहे सौर ऊर्जा से संबंधित योजना हो, उन सब में भी उत्तर प्रदेश की एक प्रमुख दावेदारी, प्रमुख हिस्सेदारी देखने को मिलती है। तो बाकी मिलते हैं किसी विशेष मुद्दे पर, किसी विशेष पहलू पर। आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best.